भोग बने हम पर हमारी दिक्कते महत्व की नहीं है महत्व है इस देश की जनता की दिक्कतों का इसलिए मेरे नेता और लाइक माइनेट पाल्टीज ने ताई किया कि हमारे पर चाहे कितनी भी दिक्कत आए देश की जनता की दिक्कत की चर्चा हम हाउस में करेंगे और अंग्रेज का रहा था आपका कहां से रहेगा मैं महदें मैं महंगाई पे एक चंद लाइनों के साथ अपनी बात सुरू करना चाहता हूँ मैं महंगाई पे चंद लाइनों के साथ चंद लाइनों के साथ मेरी बात सुरू करना चाहता हूँ महिंगाई पे हाई रे बाजपाई महिंगाई तुन्हें कैसी आफ़त ढ़ाई हाई रे बाजपाई महिंगाई तुन्हें कैसी आफ़त ढ़ाई देशवासियों के जीवन को बना दिया दुखदाई मैं महदे मैं किसी हवा बाजी में विश्वास नहीं करता हूँ ना फैंकू बाजी में विश्वास करता हूँ मैं आपको सोर्स बताऊंगा माननी महदे Ministry of Consumer Affairs इनका एक डिपार्टमेंट है Price Monitoring Price Monitoring Department जो आपका Ministry of Consumer Department का हिस्सा है उसके आकड़े आपको देना चाहता हूँ अभी पूर्व मंत्री रहे एक सदश्य जी बिना सोर्स बताए बात करते थे मैं सोर्स दिखाता हूँ महिंगाई का दर 2021 अप्रील में 4.23% था वही महिंगाई सिर्फ एक साल में अप्रील 22 अल्मोस्ट डबल हो गया 7.79% ये हालत है इस देश की इसी इसी मिनिस्ट्री आप कंजिमर अफेर्स के मॉनिटरिंग डिवीजन ने अपने आकड़ों में कहा है कि राइस हमारे वक्त में 1st में 2014 26 रुपिया 17 पैसे प्राइस थी वो 14 फॉस्ट में को और 22 फॉस्ट में को 35 रुपिया 85 पैसा 37% बढ़ा दिया आपने ये हूँ 20 रुपिया 5 पैसा था आपने 28.01 पैसा कर दिया माने 37% बढ़ा दिया आप ये सारी चीजों पे आपने बड़ा लंबा लिस्ट है मैं इसी इसी आधार पे जाके आप देखेंगे तो पता चलेगा मोदी जी कुछ वर्ड कोईन करने में बहुत हुश्यार है उन्होंने कोईन किया टॉप टॉमेटा ओनियन और पॉटेटो टॉप और ये आम आदमी के लिए आम नागरी के लिए टॉप जरूरी होता है उसकी प्राइजिस टॉप पे चड़ा दिया आपने ये हकीकत है कहते थे 2014 में बहुत हुई महिंगाई की मार अब लोग कहते हैं बसकर मोदी सरकार मैं आपको ये कहता हूँ आपके जरिय मंधे वित मंतरी जी मैं उसकी बहूत इज़द करता हूँ बहुत शालीन है और जिस उनिवर्सिटी की बहूत इज़द करता हूँ जवारलाल नहरू उनिवर्सिटी जहांसे बहुत अच्छे चे लोग निकले उस JNU की वो पासाउट है वहीं से उन्होंने शिक्षा ली है जिनको कुछ लोग शासक पक्ष के जुड़े हुए कहते हैं देश द्रहिवों का अड़ा, गुंडों का अड़ा मैं उस JNU का बहुत समर्थित हूँ मैं वितमंत्री जी से गुजारिश करता हूँ लिखता है, कि मैं मर रहा हूँ मैं पढ़ा लिखा मुझे रोजगार नहीं मिला मजदूरी करता हूँ पर महंगाई इतनी है कि मैं मेरे घार परिवार का पोशन नहीं कर सकता हूँ मैं आतम हत्या कर रहा हूँ मैं दूसरी बात आपसे करता हूँ उस बोटार डिस्ट्रिक के रोजीद विलेज में मोहदे एक कांड होता है महात्मा गांदी जी की भुमी जहां नशा बंदी है शराब बंदी है वहाँ शराब बिक नहीं सकती है वहाँ पे जहरीली शराब आती है 75 लोग जान गवा देते हैं मैं विशे इसी के जुड़ाय में कहता हूँ और उसी वक्त पे कुछ बच गए उनकी आँखे गई किड्नी गई वो कहता है इंटर्यू में कि मैं मजदूर हूँ मैं शराब नहीं पीता था महंगाई इतनी है कि मैं डबल सिफ्ट में काम करके डबल मजदूरी करता था इतनी तन्तोड मेहनत करता था कि रात को सोने के लिए मैं थोड़ी सी शराब लाके पीता था और जिसमें जहरीली शराब आई मैं आपके जरिये वित मंत्री जी से गुजारिश करूँगा कि प्रदान मंत्री जी तो अबे गए वो वहार ओजित नहीं गए थे उन गरीब के आँसू पहुचने नहीं गए वित मंत्री जी आप पदारो मैं आपके साथ चलूँगा हम दोनों जाएं और उसके घर के लोगों के आँसू देखके फिर आप सिकार करना कि महंगाई है कि नहीं और हम दोनों जाएं और वो परिवार कहे कि महंगाई नहीं है मैं आपसे और इस हाउस से भी माफी माँगूगा कि मैंने जो बाशन दिया था वो मैं विड्रो करता हूँ और मापी मांगता हूँ हकिकत तो ये है कि लोग बहुत परिशान है हमारी बात ओपोजिशन की बात लोग तंत्रम में सरकार को सुनना चाहिए और लोग तंत्रम में ओपोजिशन की बात मानना भी चाहिए पर आज का दौर ऐसा नहीं है इसलिए मैं मेरी बात नहीं मैंने जब आज के प्रधान मंतरी जी के आप बहुत मानते हो बहुत सुनते हो नरेंद्र भई ने कह दिया पगवान ने कह दिया इसलिए मैं कहता हूँ कि जब वहां के गुजरात के मुख्यमंतरी थी मैं विरूदी दल का नेता थू उस वक्की वीडियो मैंने निकाली है मेरे सोसिल मीडिया पे लगाई है और आप चाहोगे तो सीधी आपको दे दूँगा उसमें मोदी जी ने कहा था महंगाई को देखके मुझे कहना पड़ रहा है दूब मरो दूब मरो दिल्ली वालो दूब मरो महंगाई को देखके मुझे कहना पड़ता है भायो बैना कि ये महंगाई को रोक नहीं सकते वो सरकार किस काम की ये कहने वाले आज नरेंद्र भाई मोदी जी का video social media पे है महिंगाई से परिशान लोग महिंगाई के परिशान लोग उमीद करके बैठे थे कि पार्लामेंट शुरू हो रही है हमें कुछ relief मिलेगी हमें कुछ रहत मिलेगी रहत नहीं दी आपने GST का और मार मार दिया रिलिफ देने की बजाए GST और बढ़ा दिया और किन चीजों पर बढ़ाया आपने जो सामान्य नागरिक खाता है आम नागरिक कॉर्ड, लसी, बटर मिल्क, पनीर, राइ, स्वेट मुरी, जेगरी, नेचरल हनी एक हजार से नीचे वाले कमरे में कौन रुपता है? एक गरीब रुपता है उस होटेल का एक हजार के कमरे के उपर भी आपने GST पाच प्रतिशत डाल दिया अरे यहां तक कि आपने समशान को भी नहीं जोड़ा समशान के उपर भी आपने GST डाल दिया इससे ज़्यादा और क्या हो सकता है? मौदई मैं यह कहना चाहता हूँ अभी माननी सदस्य प्रकास जावडेकर जी कहते थे कि आप ओइल बॉंड लाएं मैं आपको कहना चाहता हूँ आप आखड़े देखिए पेट्रोलियम एनालिसी सेल के आकड़े देख लीजिए आपने 27 लाख करोर रुपिये वसूल किये और बॉंड में कितने बरे है आपने? सिर्फ 98,000 करोर और 27 लाख करोर रुपिये आपने टेक्स कलेक्ट किया कि इस नाम से आप बॉंड की दुहाई दे रहे हो मैं महदे जावडेकर साहब माननी सदश्य स्री कह रहे थे कि इंटरनेशनल मार्केट मैं याद दिलाना चाहता हूँ कि इंटरनेशनल मार्केट रसोई गेस LPG जिसे ट्राइ करता है साओधी अराम को हमारे वक्त में 2013-14 में इस साओधी अराम को के मुताबित 885.2 US डॉलर पर मैट्रिक टन LPG का प्राइस था और उस वक्त हम देते थे बॉटल 400 से 415 में आपके वक्त में मार्च 2022 में 769 US डॉलर पर मैट्रिक टन LPG माने सस्ता हो गया और आपने 400 से 1100 रुपया गयस का सिलिंडर कर दिया महदय मैं पूछना चाहता हूँ जब 400 रुपया गयस का सिलिंडर था तब एक मंत्री विरांगना हो जाती थी और गयस के सिलिंडर पर चड़ बैठती थी लोग पुछते हैं वो मंत्री जी कहां है आये तो सही अब तो 1100 हो गया गयस का सिलिंडर आये तो सही हो मैं महदय ये कहना चाहता हूँ कि हमारी सरकार जब थी उसके आखरी तिन साल का एवरेज जावडेकर जी आप देखिए उस तीन साल का एवरेज कच्चा क्रूड था 108.46 यूएस डॉलर पर बैरल और हम कितने में देते थे कभी 100 रुपिया नहीं पहुंच दे दिया और आपकी सरकार का लास्ट तीन साल का एवरेज देखो कच्चा क्रूड हुआ 60.6 यूएस डॉलर पर बैरल माने आधा हो गया पर आपने 100 के पार कर दिया आप ये एक सेकंड देखिए एक मिनिए आधा मिनिए मैं आपसे यही कहता हूँ कि पदान मंत्री जी गुजरात के मुख्य मंत्री थे और जब मनमौन सी जी ने कहा कि आप स्टेट वाले थोड़ा वैट कम कीजिए तो मुदी जी ने क्या कहा था भाईो बैना ये दिल्ली वाले पाप करते हैं और राज्यों को कहते हैं कि तुम धोर जालो हम कहां से दोएंगे कम करना है तो तुम तुम्हारा एक्साइज करो करो तुम्हारे पाप से पेट्रोल डिजल बढ़ता है हम वैट कम नहीं करेंगे ये मुदी जी ने खुद कहाता वीडियो है मेरे पास मेरे खिलाफ प्रिविलेज करना मैं वीडियो दिखा दुआ कि एक पैसा कम नहीं किया था वैट का आज आप महराज की दुआय देते हो एक आखरी बात करके खतम करता हूँ जब प्रदान मंत्री जी मनमौन सी जी थे महिंगाई के लिए डॉलर की किम्मत और रुपिये को साथ गिनते हुए मोदी जी ने कहा था कि प्रदान मंत्री जी की उम्र के साथ ये रुपिया कॉम्पिटेशन कर रहा है अरे वो तो प्रदान मंत्री जी अच्छे थे कि उन्हों ने अपनी उम्र से आगे कभी नहीं जाने दिया मोदी जी की दो बर्थ डेट है और दोनों बर्थ डेट की उम्र से आगी आज रूपिय की किम्मत चली गई है यह हकीकत है वो कहते थे रूपिया गिरता है तो समझ लो प्रदान मंत्री गिर रहे है उसकी इज़त गिर रही है वो कहते थे रूपिया गिरता है तो समझ लो डेली की सरकार की इज़त गिर रही है मैं आज कहता हूँ कि आ दो लाइने जो सिर्फ मैंने दी है यह इसके उपर महंगाई के उपर आप अगर दो मिनिट दे दे तो मैं दो लाइने आपका टाइम ओबर हो चुका है बस्सक्ता की दो पंतिया हाई हाय भाजबाई महहंगाई महराणी थोड़ी सी देशवासी पे करो महरबानी सारा देश तुम से परिशान कुछ तो पुरुपा करो सरकार आई है जब से भाजबाई कठिन हो गई है देश की जिंदगानी स्वाद गया जीवन से बेस्वाद हो गई है देश वासी की जवानी